नमस्ते friend, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ पिज्जा सॉस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए मैंने क्या क्या लिए हैं। अच्छी तरह से पका हुआ टमाटर मैंने पाँच सौ ग्राम लिए हैं और ये पल्पी टमाटर है, इससे ज़्यादा गुद्दा निकलता है तो इसी तरह का लीजिएगा। एक बड़े प्याज को बारीक काट कर लिए हैं और आठ दस कलियां लहसुन को भी बारीक काट लिए हैं। तो चलिए सॉस बनाना शुरू करते हैं। पैन को गरम कर लिए हैं। अब इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल लेते हैं और तेल को गरम होने देते हैं। तो अब इसमें डालते हैं ये कटा हुआ लहसुन और लहसुन को चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। तब इसमें डालेंगे हम प्याज। तो ये देखिए लहसुन गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें डाल लेते हैं प्याज और प्याज को भी इस तरह से चलाते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का होने देंगे। तो भून लेते हैं पहले प्याज को। अब ये पक चुका है, इसे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे लहसुन प्याज को। अब इसमें डाल लेते हैं ये ऑरिगेनो, एक चम्मच डाले हैं। यदि आपके पास नहीं हो तो तुलसी के पत्ते छोटे छोटे पीस में काट कर भी डाल सकते हैं और एक चम्मच चिली फ्लेक्स। अब एक बार इन्हें मिला लेते हैं और इसमें अब डालते हैं एक चम्मच रोजमेरी। यदि आपके पास रोजमेरी ना हो तो कोई बात नहीं, इसके बिना भी पिज्जा सॉस बना सकते हैं, लेकिन ये डालने पर पिज्जा सॉस में और भी टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं तो स्किप कीजिएगा। अब सारे चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो अब इनमें डालते हैं टमाटर। अब एक बार चला देते हैं सारे चीज़ों को और लो फ्लेम पर इन्हें ढककर दो मिनट के लिए हम पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और इसका जूस बाहर निकल कर आए। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई मत कीजिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा नीचे से। तो एक मिनट मैंने पका लिए हैं ढककर। अब एक बार फिर से चला देते हैं और फिर से ढककर इन्हें एक मिनट और पकाएंगे। और देखिए इसमें जूस आना शुरू हो गया है। तो एक चम्मच इसमें नमक डाल लेते हैं, मिला देते हैं अच्छी तरह से और फिर ढकेंगे इन्हें। तो अब ढककर इन्हें लो फ्लेम पर एक मिनट और पकने देते हैं।
तो अब एक मिनट फिर से हो चुका है और ये बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप, और बहुत अच्छे तरह से पक चुके हैं। तो आप चाहे तो इस वक्त टमाटर का छिलका निकाल सकते हैं, इजीली निकल जाएंगे अभी, देखिए इस तरह से। लेकिन मैं नहीं निकालूंगी क्योंकि मैं मिक्सी में पीसूंगी तो ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, छिलका भी तो अच्छी तरह से पीस जाएंगे। अब सारे चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए चलाते हुए हम तब तक पकाएंगे इसे हाई फ्लेम पर ही, जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। अब इनमें डालते हैं एक चम्मच चीनी और एक चम्मच टमाटर का सॉस। टमाटर का सॉस ऑप्शनल है, लेकिन डालेंगे तो इसका कलर भी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो डालकर मिला लेते हैं और इसी वक्त कुटी हुई काली मिर्च डाल लेते हैं आधा चम्मच। इसके जगह आप होल काली मिर्च भी ले सकते हैं आधा चम्मच, क्योंकि हम पीसेंगे ही मिक्सी में तो पीस जाएगी। अब इसमें हम फाइनली डालते हैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर और टेस्ट भी अच्छा आता है सॉस का, तो आप ज़रूर डालिएगा। और चलाते हुए अब इन्हें गाढ़ा होने तक पकाते हैं। तो अब देखिए ये पक चुके हैं। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो पीसने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो गैस ऑफ कर देते हैं और इन्हें ठंडा होने देते हैं। देखिए ये पैन को छोड़ने लगे हैं, देख सकते हैं आप, देखिए। तो चलिए गैस ऑफ कर लेते हैं अब। तो अब ये ठंडा हो चुके हैं। अब हम इसे जार में रखकर पीस सकते हैं। तो एक मिक्सर जार में रख लेते हैं। इन्हें बहुत बारीक नहीं पीसेंगे, थोड़ा सा मोटा पीसेंगे। तो देखिए मैंने पीस लिए हैं, थोड़ा सा मोटा ही रखे हैं, इसी टेक्सचर की होती है। तो चलिए इसे बॉल में निकाल लेते हैं। तो मैंने बॉल में निकाल लिए हैं पिज्जा सॉस और इसका कलर और टेक्सचर देखिए, इसी कंसिस्टेंसी की होती है पिज्जा सॉस, तो परफेक्ट है ये। अब मैं आपको इंस्टेंट पिज्जा सॉस बनाकर दिखाती हूँ। ये बहुत ही आसानी से आप बना लेंगे तुरंत तुरंत। तो ये मैंने टमाटर का सॉस लिए हैं और ये भी होममेड है। मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर किए हुए हैं, यदि आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां से आप देख सकते हैं। तो अब इसमें कुछ मसाले डालते हैं। तो एक चौथाई छोटी चम्मच नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच ऑर्गेनो, एक चौथाई छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चौथाई छोटी चम्मच लहसुन का पाउडर। इसके जगह आप लहसुन को भी छोटे छोटे टुकड़े में काट कर भी डाल सकते हैं। और एक चौथाई छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और सारे चीज़ों को मिलाएंगे। अब मिलाकर इसमें और सॉस डालते हैं।
और अच्छी तरह से मिला लेते हैं इन्हें। तो अब ये इंस्टेंट पिज्जा सॉस बनकर तैयार है। आपके पास बिल्कुल समय नहीं है तो आप तुरंत तुरंत इस तरह से बनाकर और पिज़्ज़ा बना सकते हैं, क्योंकि टमाटर का सॉस सभी के घर पर होते हैं और रेसिपी भी मैंने डाली हुई है, आप बना सकते हैं, घर पर रख सकते हैं बनाकर टमाटर का सॉस। तो दोनों तरह का सॉस बनकर तैयार है। आप इन्हें बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, कोई एयर टाइट कंटेनर में डालकर और फ्रिज में रखें, एक डेढ़ महीना आराम से चल जाएंगे। और हमने इन्हें बिना प्रिजर्वेटिव, बिना कोई केमिकल डाले हुए बनाए हैं, तो ये शुद्ध है और हेल्दी भी। तो अब आप पिज्जा सॉस घर पर ही बनाइए और पिज़्ज़ा इनसे बनाइए। अगला रेसिपी मेरी पिज़्ज़ा की ही होगी, इसीलिए मैंने पहले सॉस बनाकर दिखाए हैं आपको। तो आप ज़रूर बनाइए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।